कि यह बनने के बाद ना जब मैंने अपनी practice start करी तो टू week के अंदर 10 clients मेरी easily बन गए थे और जिसमें से ना चार ऐसे clients जो मेरी जान पेचानमे तरन नोन में थे बाकि इस clients completely unknown थे और इन टेन क्लाइंट्स ने फर्स्ट मंत में ही मुझे एक बहुत अच्छी डिवैन्यू जनरेट करके दिया मतलब उन्होंने मुझे बहुत अच्छी फीस पे करी तो कैसे चाहे आप सीए हैं या नहीं है या सीए स्टूडेंट है या आप टेक्सेशन और अपना करीर बना रहें टेक्स एडवाईजर, GST, Practitioner, कोई भी है या किसी भी तरीके से आप क्लाइंट के साथ डिल करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हैल्फुल होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में मैं वो टिप्स शेयर करने वाला हूँ जिसके तुरू अंदर ही 10 क्लाइंट से मैंने ब से पहले क्या हुआ कि जब मैंने प्रैक्टिस अपनी स्टार्ट करी थी उस टाइम पे मेरे पास दो-तिन आप्शन से एक और क्योंकि प्रैक्टिस को भी रिकमेंट करता हूँ कि जॉब मत करो और अपना वर्क करो जो भी आपको करना है तो अगर वो सब भी आप जानना चा अब दूगा ठीक है तो मेरे पास किया था कि जॉब एपलाई करने के लिए अपने लिंग्डिन को जो मैंने ग्रो किया था उस वह एक कॉम्मिनटी मेरे पास थी वह लिंग्डिन पर फॉलवर्शिप मेरे पास थी और कोई ऐसी बहुत बड़ी नहीं आइजिंक उस टाइम सब्सक्राइब करता था तो इसलिए लोग मुझे जानते थे हां बट उससे पहले मैं थोड़ा सा अपनी जॉब के फोकस कंटेंट शेर करता था तो इमिडेटली मैंने स्विच किया कि इस पे अपने टैक्सेशन प्रेक्टिस से रिलेड़ेड अपनी सीए प्रेक्टिस से बट क्योंकि कॉम्मिनेटी थी लोग मेरे क्वालिटी कंटेंट को प्रिफर करते थे उनको अच्छा लगता था तो वह उस चीज को उन्होंने समझा और वहां से भी मुझे काफी सारी क्लाइंट्स मिलें तो अगर आप यह सोच रोना कि सिर्फ ऑफलाइन ऑफलाइन ही क्ल और जो अपना सर्कल था सब को इंफर्म किया कि हां अपनी प्रैक्टिस मैंने स्टार्ट कर दिया अब इसको शेर करने के लिए नहीं दो मैंतर थे एक मैंतर तो था कि मैं एडवर्टाइस कर दूं कि अभी यह सर्विस हम दे रहे हैं आप आये मुझे सर्विस लेजी इस त च्छamba चाते यहां मेरे पास काम लेकर आये और यहां पर अभी बास समझाए मैं सामने से काम मुझ रहा हूं तो फरक क्या पढ़ता है वो सोचते हैं कि मेरी requirement है जब वो काम लेके वो आते हैं तो उनकी requirement बन जाते है इससे फरक वैसे कुछ नहीं पड़ते है बट client आपकी value ज़्यादा करता है और fees आपको properly pay करते है तो इस हीच का बहुत important है तो जब भी आप advertise भी कर रहे हैं तो advertisement में सीधा सीधा काम मांगने वाला feel कभी मताने दो कि आप काम मांग रहे हो आप हमेशे ऐसे चोग करो हाँ ये मेरी service है, मेरा office है मैं ये provide करता हूँ आपको काम required है तो सामने वाला person अपने आप से आपको contact करेगा बीच में एक important information थी अगर आप GST, income tax, tally, excel, mutual fund, audit asset 25 courses, बिल्कुल 0 level से practical, advanced level तक सीखना चाहते हो जिसके अंदर return filing registration सब कुछ अच्छे से covered है thousand plus videos है तो या फिर आप ये जानना चाहते हो कि taxation और accounting film में अपना career बना के कैसे बाग की student 10 lakh से लेकर 25 lakh रूपीज yearly earn कर रहे है तो आप C.A.P. गुपता नेम से mobile app डाउनलोड कर सकते हैं और हाँ, अभी कुछ time के लिए 50% scholarship available है तो अगर आप सभी courses purchase करते हैं तो एक course की value just 3.95 रूपीज आएगी उसके अलावाब मैंने Facebook पे और WhatsApp पे दोनों जगह पे ये information share करनी start कर दी क्योंकि Instagram पे ना तो मैं active था ना Instagram पे senior audience इतनी ज़्यादा रहती है mainly वह WhatsApp पे होती है और WhatsApp पे तो अपने connections है और Facebook पे होती है, तो दोनों जगह मैंने information share करनी चुरू करी है अब बात समझ रहे हैं, इन 15 days के अंदर-अंदर ही मैंने LinkedIn को फुल फ्रेम यूज़ किया, अपने WhatsApp को यूज़ किया, जो Facebook था उसको यूज़ किया, जितने context को मुझे जैसे भी information share करनी थी, उनके साथ सबके साथ information share करनी मतलब ये 15 days मैंने बहुत अच्छे से dedicate कि बहुत अच्छे से efforts पुटकि बहुत बार students को देखा है जो मैं उनको recommend करता रहता हूं, courses के अंदर भी बहुत अच्छे से detail में training दी है कि कैसे आप अपने clients बना सकते हो, तो कुछ student के होते हैं, कि मैंने बताया इतना effort देने को, वो इतना से effort देते हैं, sir, client तो बने ही नहीं है, महनत करनी पढ़ेगी न, आपको starting में आप 5 मही ने महनत कर लो, पूरी life आपकी एक level पर आजाती है, settle हो जाती है, फिर उतने efforts clients find out करने में नहीं जाते है, शुरू के 10 client मिलना मुश्किल है, उसके बाद सो 10 client आपके, अपने आपी client grow ह होते चले जाएंगे, आपको मेनत उसके लिए जादा कर देनी पड़ेगी, बस जो clients हैं, उनको quality service देते हो, और इन clients को न, मतलब सामने हमेशा अपने आपको strongly present किया है, confidently present किया है, उनको सही guidance दिये, तो हमेशा न, मतलब जब भी आप client को handle कर रहे हो, तो confidence सबसे ज़्याद ह होना चाहिए, ऐसा जरूरी नहीं है कि हर चीज की knowledge आपको immediate base पे हो, but confidently उनको tackle कैसे करना है, वो आपको पता होना चाहिए, कि हाँ, मतलब अगर सामने client ने आप से कोई question पूछा है, तो आप उसका reply properly दे पाए, और अगर आपको नहीं पता है, तो भी उसको confidently आप convince कर पाए, कि ठीक है, यह information मैं check करता हूँ, एक बाँ मुझे देखना रहेगा, तो वहाँ पर कोई problem ऐसा नहीं, क्योंकि कभी भी coach नहीं ऐसा हो सकता है, कि 100% knowledge आपको हमेशा हो, क्योंकि आप एक सी समझो ना कि English, Hindi आप बच्पन से बोलते आ रहे हो, मतलब बच्पन in the sense कि कब से बोल करें, और again मैं को हूँगा कि client से ना काम मांगी नहीं, आप advertise करें, market करें, सब कुछ करें, but client को आपके पास आने दीजिए, ठीक है, वो चीज बहुत important होती है, बागी बहुत सारी चीजे जो इससे client से related है, course के अंदर तो बहुत in-depth बदाई रखा है, सारी चीजों को सिखा हो, तो यूटूब पे playlist section पे जाना, how to get client की playlist है, उसके अंदर भी बहुत कुछ है, वो ही information आपके लिए बहुत helpful हो जाएगी, और course अगर आपने purchase कर रखे हैं, तो फिर तो मतलब इतना ज़्यादा उसमें सिखा रखे हैं, कि उसके बास student बहुत अची income generate करते हैं, तो आप दोनों जगे जैसा भी होता है, आप देखना, और फिर भी इससे related कोई doubt है या client की साथ कुछ challenge आता है, आप comment करना, मेरी कोशिश रहेगी कि या तो आपके वहाँ पर reply कर दूँ अगर possible है, otherwise near future में उसके उपर वीडियो create कर दूँ, ठीक है, बाई-बाई